हेलो गाइज, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप अपना Email id और password भूल गए हैं, आपको ना तो Email id याद है और ना password याद है, तो हम उसे अपने मोबाइल में कैसे login करेंगे। तो गाइज मैंने पूरा प्रोसेस इस वीडियो में बता रखा है, तो आप वीडियो को लास्ट तक देखना, कोई स्टेप मिस मत कर देना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज आपको सबसे पहले अपने मोबाइल में जीमेल ऐप को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सबसे ऊपर राइट साइड में प्रोफाइल आइकन दिखेगा, तो आपको प्रोफाइल आइकन पे क्लिक कर लेना है। तो प्रोफाइल आइकन पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल में जितना भी Email id रहेगा वो सब यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो गाइस आपको यहाँ पे सभी Email id के नीचे एक ऑप्शन दिख जाएगा ऐड अनदर अकाउंट, तो आपको ऐड अनदर अकाउंट पे क्लिक कर लेना है। तो ऐड अनदर अकाउंट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा गूगल, तो आपको गूगल पे क्लिक कर लेना है। गूगल पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक पेज आ जाएगा साइन इन। तो गाइज अगर आपको Email id याद है तो आप यहाँ पे अपना Email id डाल के नेक्स्ट पे क्लिक कर देना, फिर password डाल के login कर लेना। तो गाइज अगर Email id याद नहीं है तब क्या करेंगे, तब आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा फॉरगेट ईमेल, तो आपको फॉरगेट ईमेल पे क्लिक कर लेना है। तो फॉरगेट ईमेल पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक पेज आ जाएगा फाइंड your email, तो आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। तो मोबाइल नंबर डालने के बाद नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है। तो नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक पेज आ जाएगा व्हाट्स your name, तो आपको यहाँ पे अपना नाम डाल देना है जिस नाम से आपका Email id बना था। तो नाम डालने के बाद नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको आपका Email id दिख जाएगा। तो आपको यहाँ पे Email id पे क्लिक कर लेना है। तो Email id पे क्लिक करने के बाद अब आपसे यहाँ पे Email id का password पूछेगा। तो गाइस अगर आपको password याद है तो password डाल देना है, अगर password याद नहीं है तो नीचे फॉरगेट password पे क्लिक कर लेना है। तो फॉरगेट password पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक पेज आ जाएगा वेलकम बैक, तो आपको यहाँ पे नीचे कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा पेज आ जाएगा, तो आपको यहाँ पे नीचे I agree पे क्लिक कर लेना है। तो I agree पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक पेज आ जाएगा you are a signed in, तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा ऐड और confirm your recovery email और फोन नंबर, तो आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। तो क्लिक करने के बाद आपके सामने एक पेज आ जाएगा वेरीफाई your mobile number, तो आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। तो मोबाइल नंबर डालने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है, फिर ओके पे क्लिक कर लेना है। ओके पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक पेज आ जाएगा इंटर द कोड. तो गाइस अभी जो आपने अपना मोबाइल नंबर डाला था उस पर छः अंक का कोड जाएगा, तो वो कोड को इसमें डाल देना है। तो कोड डालने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक पेज आ जाएगा ऐड रिकवरी ईमेल। तो गाइस आपको यहाँ पे एक कोई दूसरा Email id डाल देना है।
तो Email id डालने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है। तो नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक पेज आ जाएगा, वेरीफाई your recovery email. तो गाइस अभी जो आपने Email id डाला था वो Email id पे छः अंक का कोड जाएगा, तो वो कोड को यहाँ पे डाल देना है। तो कोड डालने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है। तो नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे राइट का टिक लग जाएगा। तो यहाँ पे आपको नीचे में डन पे क्लिक कर लेना है। तो डन पे क्लिक करने के बाद आपका Email id recover हो जाएगा। तो मैं आपको वो Email id दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे प्रोफाइल आइकन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सबसे नीचे में वो Email id दिख जाएगा। तो सिंपली वो Email id पे क्लिक करके लॉगिन कर लेना है। तो गाइस वीडियो में इतना ही था। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं, और अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।